सो नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आपका अकाउंट Union Bank में है और आप अपने जो है उससे स्टेटमेंट डाउनलोड करते हैं जब भी, तो आपसे जो है स्टेटमेंट डाउनलोड करने के बाद जब आप स्टेटमेंट को ओपन करते हैं तो आपसे पासवर्ड मांगता है और आप जो है यहाँ पर परेशान हो जाते हैं कि आपका जो पासवर्ड होगा वो क्या होगा और आपको क्या डालना है। ऐसे तो वहाँ पर जो है आपको लिखा भी मिलता है कि आपको पासवर्ड क्या डालना, मैं आपको दिखा देता हूँ। जब भी आप अपनी स्टेटमेंट वगैरह को डाउनलोड करेंगे तो यहाँ पर आपको दिखाता है सब डिटेल में कि आपको क्या-क्या डालना होगा, बट कुछ लोगों को यहाँ पर समझ नहीं आता है, फिर भी वो स्टेटमेंट डाउनलोड करने के बाद उसको ओपन नहीं कर पाते हैं। तो आज की वीडियो में वही बताने वाला हूँ कैसे आप अपनी स्टेटमेंट को डाउनलोड करेंगे और वो पासवर्ड आपको क्या लगाना होगा जिससे आपका जो है स्टेटमेंट आप ओपन कर पाएँ। तो यहाँ पर देख लीजिए, मेरा अकाउंट भी Union Bank में था, मैंने स्टेटमेंट डाउनलोड कर ली है। यहाँ पर मैं इसको ओपन आपको करके दिखा देता हूँ कि मैंने ओपन कैसे करी है। तो यहाँ पर मैं अपना पासवर्ड डाल देता हूँ। सो गाइज़, मैंने यहाँ पर पासवर्ड डाल दिया, मैं यहाँ पर सबमिट करता हूँ। तो सबमिट करने के बाद आप देखेंगे मेरी जो भी स्टेटमेंट वगैरह थी यहाँ पर निकल चुकी है। अगर आपको प्रॉब्लम आ रही है स्टेटमेंट डाउनलोड करने में और उसको ओपन करने में, तो आपको क्या करना है मैं आपको बताने वाला हूँ। सबसे पहले मैं आपको दिखा देता हूँ कि आपको स्टेटमेंट को डाउनलोड कैसे करना है। तो सबसे पहले आपको अपनी एप्लीकेशन होगी जो Union Bank की, उसको ओपन कर लेना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने Union Bank की स्टेटमेंट को डाउनलोड कर लिया था पहले ही। यहाँ पर आपको लॉगिन कर लेना है अपनी एप्लीकेशन में। यहाँ पर कर लेते हैं, पासवर्ड डाल देता हूँ। सो गाइज़, मैंने यहाँ पर पासवर्ड डाल दिया है। कंटिन्यू पर क्लिक करते हैं। आपको भी अपनी Union Bank की एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है, डाउनलोड करना है पहले तो उसको प्ले स्टोर से, और फिर डाउनलोड करने के बाद आपको उस पर लॉगिन वगैरह कर लेना है। Then यहाँ पर आपको सेविंग का ऑप्शन मिल जाएगा। मेरे पास आईफोन है तो इसलिए कुछ इस तरह से इंटरफेस देखने को मिल रहा है आपको आईफोन के अंदर। अगर आपके पास एंड्रॉयड है तो उसमें अपने हिसाब से आप देख लीजिएगा, सेम एज it is लगभग ऐसे ही आपको करना होगा। तो यहाँ पर आपको सेविंग पर मैं क्लिक कर देता हूँ। सेविंग पर क्लिक करने के बाद आपके सामने डिटेल निकल कर आ जाएंगी। अब यहाँ पर आपको मिनी स्टेटमेंट देखने को मिल रहा है। आप मिनी स्टेटमेंट पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप मिनी स्टेटमेंट आपकी देख पाएंगे छः सात दिन की जो भी है। तो यहाँ पर आपको स्टेटमेंट पर आ जाना है। स्टेटमेंट में आने के बाद आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा last month, last six month, last three month, last twelve month. एक साल तक की आप यहाँ पर स्टेटमेंट ले सकते हैं। अगर आप चाहें तो इससे ज़्यादा भी ले सकते हैं। कस्टम डेट अपने हिसाब से यहाँ पर डालिएगा, जो भी जिस, जिस डेट से लेकर जिस डेट तक आपको चाहिए वो यहाँ पर डालकर गो कर दीजिएगा, आपकी स्टेटमेंट आ जाएगी। तो यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूँ लास्ट थ्री मंथ की, डाउनलोड करके दिखाऊंगा। ये लास्ट थ्री मंथ का मैंने यहाँ पर लिख दिया है। Then उसके बाद यहाँ पर नीचे आपको देखने को मिलेगा ईमेल और पीडीएफ। तो यहाँ पर मेरे को करना है ईमेल पर क्लिक। मैं अपनी स्टेटमेंट को ईमेल के थ्रू मंगवा लेता हूँ। यहाँ पर ईमेल पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर फेल टू जनरेट दोबारा कर लेते हैं।
ईमेल सेंड सक्सेसफुली, तो यहाँ पर मेरे पास मेल में सेंड कर दी गई है। तो अब मेरे को डायरेक्ट जाकर अपनी मेल आईडी को ओपन कर लेना है जिसमें मुझे स्टेटमेंट सेंड करी गई है। मैं आपको दिखा देता हूँ एक बार। सो गाइस, जैसे आपकी मेल आईडी में आपकी स्टेटमेंट आ जाती है तो उसको ओपन करिएगा। ओपन करने के बाद यहाँ पर जैसे आप स्क्रॉल करेंगे तो नीचे आपको स्टेटमेंट का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, लिखा हुआ है स्टेटमेंट टू थाउजेंड, यहाँ पर कुछ करके आपको लिखा हुआ है। तो स्टेटमेंट पर आपको क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर आपसे पासवर्ड मांगेगा। अब मैं यहाँ पर पासवर्ड बताता हूँ आपको क्या डालना होगा। तो यहाँ पर आपको क्या डालना है मैं आपको दिखा देता हूँ एक बार। आप देखिएगा यहाँ पर क्या लिखा हुआ है। यहाँ पर लिखा हुआ है Harriet Bagadia and date of birth, ये यहाँ पर देख सकते हैं इसकी नेम भी है और डेट ऑफ बर्थ भी है। यहाँ पर आप देख लीजिएगा, यहाँ पर उस आदमी का नाम और डेट ऑफ बर्थ है। Then यहाँ पर लिखा हुआ देन पासवर्ड will be, या बन, इसका पासवर्ड आप देख सकते हैं एच ई आर। जैसा कि मेरा नाम है अमित, तो मुझे क्या लिखना होगा, मेरा चार कैरेक्टर का नाम है तो मुझे यहाँ पर सिर्फ अमित लिखना होगा। अगर आपका नाम सपोज कर लीजिए विनोद है तो आपको क्या लिखना है, वी आई एन ओ, डी को यहाँ पर कट कर देना है क्योंकि आपके नाम के सिर्फ पहले चार अक्षर ही आपको चाहिए, पहले चार आ, वो ही आपको डालने होंगे। Then उसके बाद आपकी डेट ऑफ बर्थ की बात कर लेते हैं। सपोज कर लीजिए यहाँ पर आप देख सकते हैं जीरो एट जीरो फोर और यहाँ पर आप सन देख सकते हैं, ये लिखा हुआ है। आपको कुछ नहीं करना है, आपको लिखना है यहाँ पर जीरो एट जीरो फोर ओनली। आप पहले आप अपना नाम का फोर कैरेक्टर डालेंगे, देन उसके बाद यहाँ पर कुछ इस तरह से जीरो एट जीरो फोर यहाँ पर डेट और मंथ डाल देंगे। अगर आपका यहाँ पर मंथ बारह है, बारहवां महीना है, तो आपको वन टू डालना होगा, जीरो को कट कर देना है। जीरो आपको लगाना ज़रूरी है अगर आपका सिंगल वर्ड है तो। तो यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूँ एक बार, स्टेटमेंट है, इसको यहाँ से ओपन करते हैं, यहाँ पर पासवर्ड डाल के दिखा देता हूँ। जैसे मेरा नाम अमित है, तो यहाँ पर एक, एक बात का आपको ध्यान रखना होगा, जब अपना नाम डालेंगे तो उसको कैपिटल में डालेंगे, छोटे अक्षरों में नहीं डालना है। तो यहाँ पर ए एम आई टी, और यहाँ पर जैसे मेरा जो है डेट ऑफ बर्थ क्या है, आ, मेरा एक जनवरी है, जैसे मेरा एक जनवरी है डेट ऑफ बर्थ, तो यहाँ पर क्या डालना होगा मुझे, एक महीना है और एक ही तारीख है, तो यहाँ पर पहले मैं डाल देता हूँ एक जनवरी, तो जीरो लिखूँगा पहले और फिर एक लिखूँगा। एक तारीख हो गई मेरी, तारीख मैंने डाल दिया। मंथ डालना होगा मेरे को, एक जनवरी है तो वो फर्स्ट मंथ है, तो यहाँ पर जीरो और यहाँ पर फिर से वन डाल दूँगा। अब मेरे को यहाँ पर सबमिट पर क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर सबमिट में क्लिक करता हूँ, देख सकते हैं सबमिट पर क्लिक करने के बाद मेरी जो है यहाँ पर स्टेटमेंट ओपन हो चुकी है। तो ऐसे ही आप ओपन कर सकते हैं। मैं आपको यहाँ पर फिर से दिखाता हूँ। ओपन करेंगे, यहाँ पर अपने नाम के पहले चार वर्ड डालेंगे, और यहाँ पर फिर अपना जो है डेट डाल देंगे और फिर मंथ डाल देंगे। पहले डेट डाल देता हूँ जीरो वन, फिर मेरा मंथ भी जनवरी है, पहला ही है, तो जीरो वन कर देता हूँ और फिर यहाँ पर सबमिट पर आपको क्लिक करना होगा। देख सकते हैं ये मेरी स्टेटमेंट ओपन हो चुकी है। सिर्फ आपको अपने नाम के चार कैरेक्टर पहले डालने हैं, चाहे आपका नाम कितना भी लंबा हो, पहले चार वर्ड ही डालेंगे, वो भी आपको कैपिटल बड़े अक्षरों में डालने होंगे। देन उसके बाद अपने हिसाब से अपनी डेट और मंथ डालना है। पहले डेट डालिए और फिर मंथ डालिए और फिर सबमिट कर दीजिए। आपकी जो स्टेटमेंट का पासवर्ड होगा वो यही होगा। बस आपको इतना कर लेना है। अगर आपको फिर भी कोई प्रॉब्लम आती है तो मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा, मैं आपके लिए कोई सोल्यूशन लेकर आऊँगा। सो मिलती है नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye, take care, love you all.